नालंदा Zillay में शुक्रवार को गणतंत्र दिवस पर उत्सव का माहौल रहा। जिले के सभी प्रखंडों में धूम धाम से कारिक्रम आयोजित किये गए। नालंदा जिलापरिशद कार्याले में जिलापरिशद अध्यक्ष पिंकी देवी के द्वारा जंडो तोलन किया गया। इस दोरान जिलापरिशद उपाध्यक्ष अनुराधा देवी और थर्थरी जिलापरिशद सदस्य तरुन कुमार यादव मौजूद थे। इस मौके पर जिला परिशद अध्यक्ष पिंकी देवी और उपाध्यक्ष अनुराधा देवी ने जिले वासियों को गनतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाई दी उन्होंने कहा कि गनतंत्र दिवस हमारे देश के लिए एक महत्वपूर्ण दिन है वहीं रहुई प्रकंड के अंबा पंचायत में मुखिया सुशीला देवी ने पंचायत सरकार भवन में जंडो तोलन किया इस मौके पर भाजपा नेता अविनाश प्रसाद सिंह भी मौजूद रहे मुखिया सुशीला देवी ने कहा कि गणतंत्र दिवस हमारे देश के लिए एक एतिहासिक दिन है हमें अपने देश की एकता और अखंडता को बनाए रखने के लिए हमेशा प्रयासरत रहना चाहिए वहीं सोंसा पंचायत में भी मुखिया सत्यंद्र पासवान ने जंडो तोलन किया इस मौके पर भाजपानेता विनोध मुखिया मौजूद रहे मुखिया सत्यंद्र पासवान ने कहा कि गणतंत्र दिवस हमारे देश के गौरव का प्रतीक है इस दिन हम अपने देश की प्रगती और सम्रिध्धी के लिए शपत लेते हैं उन्होंने कहा कि हमें अपने देश को एक मजबूत और विकसित राष्ट्र बनाने के लिए मिलकर काम करना चाहिए के गंतंत्र दिवस के अपसर पर सभी नालंदा वाशियों को मानिय जिला परसदस्यों को सभी पदाधिकारी गन को मैं गंत्र दिवस की हादिश चुप कामनाई देती हूँ हैप़ी रिपब्लिक डे ओल अफ यो क्या अपिल करते हैं लोगों से यही अपिल करती हूँ कि सुक सांति बनाया रखे सभी मिन्नत की भाव से सब लोग एक जूट होकर सभी मिल कर रहे हैं और खुसी बाटे अज अमबाप पंचायत में गंत्र दिवस के अफसर पर पंचायत सरकार भौल में मानिय मुख्या सुशिला देवी के द्वारा जंडो तोलन का काज़करम किया गया और समस्त अंबाप पंचायत की जनता को मानने मुख्याजी की ओर से हार्तिक बदाई अभिनंदन गंतन दिवस के अपसफ़े में जिता हूँ आज हम लोग गंतन दिवस अपने जीला परसद ओफिस में हमारे अध्याच के अध्यास्ता में और डीडी स्री मुकर्ज परलक परदारीकारी के अध्यास्ता में हम लोग अपना ज्छन्डा तोलन किये और सभी जिला वास्यों के संदेश देना चाते हैं नेतरंतर दिवस में सांती से पुलिस ज्छन्डा फराएं और अच्छे से रहें अज पनचाइद के पनचाइद ज्छन्डा उत्यस्ता में ज्छन्डा उत्वर ने किये संदेख दिकास करें इसके साथ पुर्टी पनचाइद की अध्यास्ता में